हेलो दोस्तों, इस video में हम सीखेंगे jio payment bank में हमें अपना अकाउंट कैसे ओपन करना है। आपका जो सिम कार्ड है वो किसी भी कंपनी का क्यों ना हो, आप अपना jio payment bank के अंदर अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पर आपको कोई भी बैलेंस मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं होगी, ना ही आपको कोई भी चार्जेस देने होंगे। सिर्फ पाँच मिनट के अंदर अंदर आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा, जिसमें आप किसी को भी पैसे भेज सकते हैं और पैसे रिसीव कर सकते हैं। यहाँ पर आपको फ्री में वर्चुअल डेबिट कार्ड यानी वर्चुअल ए टी एम कार्ड मिल जाता है। इसके जरिए आप फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम में अपना अकाउंट रजिस्टर्ड कर सकते हैं, अपना अकाउंट बना सकते हैं। इस video में दोस्तों कंप्लीट जानकारी दूंगा कैसे आप jio payment bank में अपना अकाउंट ओपन करेंगे। बस आपको इस video को शुरू से लेकर अंत तक देखना होगा। अगर आप इस video को शुरू से लेकर अंत तक देख लेते हैं तो यहाँ पर मैं आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कहता हूँ, सिर्फ पाँच मिनट के अंदर अंदर आप यहाँ पर jio payment bank में अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं।
तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले क्या करेंगे, आप अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सर्च बार में सर्च करना माई jio. दोस्तों यहाँ पर आपको माई jio लिख के सर्च करेंगे। जैसे सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको सबसे ऊपर देखने मिल जाएगा माई jio एप्लीकेशन। इस एप्लीकेशन को क्या करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको इंस्टॉल कर लेंगे। ऑलरेडी मैंने इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर रखा है। इंस्टॉल करने के बाद क्या करेंगे दोस्तों, आपको अपना माई jio एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। ओपन जैसे करेंगे, ओपन करने के बाद यहाँ पर आपके सामने इसका इंटरफेस आपको इस तरह से देखने मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर क्या करेंगे, आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको भरना है, जो नंबर आप अपने बैंक अकाउंट में देना चाहते हैं। तो सिंपली यहाँ पर मैं अपना मोबाइल नंबर को फिलअप कर लेता हूँ। यहाँ पर अपना नंबर को फिलअप करने के बाद उसके बाद आप नीचे देखेंगे जनरेट ओ टी पी, यहाँ पर क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अलाउ पे क्लिक कर देंगे। अलाउ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके नंबर पर ओ टी पी आएगा। अगर आपके नंबर पर सिम लगा हुआ है तो यहाँ पे ऑटोमेटिक आपका ओ टी पी फिलअप हो जाएगा। अगर आप फिलअप नहीं होता तो आपको मैनुअली आपको टाइप करके यहाँ पर फिलअप कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे में देखेंगे आपको क्या करना, प्रोसीड पर यहाँ पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्या करेंगे, फिर से आपको वाइल यूजिंग the app यहाँ पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अलाउ पे क्लिक कर देंगे। अलाउ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप jio Payments Bank में अपना अकाउंट ओपन करने के लिए आपको दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे नीचे में मोर का ऑप्शन है। इस मोर ऑप्शन पर क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको बैंक अकाउंट का ऑप्शन देखने मिलेगा, बैंक का। यहाँ पर क्या करेंगे, सिंपली आपको इस बैंक पर क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अलाउ पे क्लिक कर देंगे। अलाउ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप कुछ सेकंड वेट करेंगे। वेट करने के बाद आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने मिलेगा। यहाँ पर अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। देखेंगे open your saving account online, यहाँ पर देखेंगे नो मिनिमम बैलेंस रिक्वायर्ड, यानी कोई भी यहाँ मिनिमम बैलेंस रिक्वायर्ड नहीं। यहाँ पे आप जीरो बैलेंस यहाँ रखे या आप यहाँ पे कुछ भी रख सकते हैं। यहाँ पे आप जीरो रहेगा तो उससे भी यहाँ पे कोई चार्ज वगैरह नहीं कटने वाला। देखेंगे नो हिडन चार्जेस, यानी कोई चार्ज यहाँ पर छुपा हुआ नहीं है, यहाँ पे आपको कोई भी चार्ज नहीं लगने वाला। तो फ्री वर्चुअल डेबिट कार्ड, यानी आपको यहाँ पर फ्री में एक ए टी एम कार्ड मिलेगा जो कि वो वर्चुअल होगा, यहाँ पे आप अपने मोबाइल में यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद सिंपली क्या करेंगे, आपको नीचे देखेंगे let's get started, यहाँ पर क्या करेंगे, क्लिक कर लेंगे।
जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने मिलेगा। यहाँ पे आपके मोबाइल में जो भी नंबर लगा हुआ रहेगा उस नंबर को चूज़ कर लेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं मेरा यहाँ पे दो नंबर है, तो यहाँ पे मैं पहला नंबर पर चूज़ कर लिया हूँ। उसके बाद आप नीचे देखेंगे प्रोसीड का बटन है, इस पर क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका वेरिफिकेशन होगा, sending S M S for verification. यहाँ पे आप क्या करेंगे, कुछ सेकंड वेट करेंगे, यहाँ पे आपका वेरीफाई किया जाएगा। जब तक वेरीफाई नहीं होता तब तक आपको यहाँ पर वेट करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मेरा वेरीफाई सक्सेसफुली हो चुका है और ओ टी पी भी यहाँ पर आ चुका है।
दोस्तों यहाँ पर नंबर वेरीफाई होने के बाद आपको इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों आपको एम पिन सेट करना होगा। जब भी आप अपने बैंक अकाउंट में लॉगिन करेंगे, यानी आप माई jio Payments Bank में जब भी लॉगिन लॉगिन करेंगे तो आपको अपना एम पिन डालेंगे तो वहाँ पे सिंपली आप लॉगिन कर जाएंगे। तो लॉगिन करने के लिए दोस्तों यहाँ पर क्या करेंगे, आपको फोर डिजिट का आपको यहाँ पर एम पिन सेट करना होता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे इंटर एम पिन, यानी आपको यहाँ पर फोर डिजिट का एम पिन टाइप करेंगे। उसी एम पिन को आपको नीचे में देखेंगे कंफर्म एम पिन, उसी एम पिन को आपको नीचे में फिलअप करेंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना इंटर एम पिन और कंफर्म एम पिन में दोनों जगह सेम सेम फिलअप कर लेता हूँ। यहाँ पर फिलअप करने के बाद सिंपली आपको नीचे में देखेंगे प्रोसीड का बटन है, बस क्या करेंगे सिंपली आपको इस प्रोसीड बटन पर क्लिक करेंगे।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने मिलेगा क्रिएट एन अकाउंट। बस क्या करेंगे, सिंपली आपको क्रिएट एन अकाउंट पर क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करेंगे। वेट करने के बाद देखेंगे welcome, यहाँ पर आपके सामने देखेंगे वेरीफाई और मोबाइल नंबर, यानी आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर वेरीफाई कर लिया जाएगा। अगर आपका सिम कार्ड आपके मोबाइल में लगा हुआ है, अगर नहीं लगा हुआ तो आपको ऑटो जो ओ टी पी है वो आपको मैनुअली यानी खुद से टाइप करना होगा। देखेंगे यहाँ पे ओ टी पी वेरीफिकेशन हो, हो चुका है। उसके बाद क्या करेंगे, सिंपली आपको नीचे देखेंगे I accept, यहाँ पर क्या करेंगे सिंपली आपको क्लिक कर लेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखने मिलेगा सकते हैं। उसके बाद सिंपली यहाँ पर नीचे देखेंगे प्रोसीड का बटन है, बस क्या करेंगे सिंपली आपको इस प्रोसीड बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने मिलेगा इंटर your details, यानी आपको यहाँ पर अपना डिटेल्स वगैरह फिलअप करना होगा। पहले आपको देखने मिलेगा पैन नंबर, यहाँ पर क्या करेंगे सिंपली आपको अपना यहाँ पर पैन नंबर फिलअप करेंगे। उसके बाद नीचे देखेंगे आधार नंबर, यहाँ पर क्या करेंगे आपको अपना आधार नंबर नीचे में फिलअप करना है। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना पैन नंबर और आधार नंबर को सही सही फिलअप कर लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पर अपना पैन नंबर और आधार नंबर को सही सही फिलअप करने के बाद उसके बाद आपको नीचे देखेंगे जनरेट ओ टी पी, बस क्या करेंगे सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर क्या करेंगे फिर से आपको नीचे देखेंगे सेंड ओ टी पी, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके नंबर पर ओ टी पी आएगा, उस ओ टी पी को आपको यहाँ पर फिलअप करेंगे। यहाँ पर मेरा ऑटोमेटिक ओ टी पी fill up हो चुका है। फिलअप होने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे ओ टी पी वेरीफाइड सक्सेसफुल, यहाँ पर आपका डिटेल्स वगैरह आ जाएगा। देखेंगे डिटेल एज पर आधार, यानी आपके आधार कार्ड के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपका सारा डिटेल्स वगैरह यहाँ पर ले लिया जाता है। उसके बाद दोस्तों क्या करेंगे, थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे कम्युनिकेशन डिटेल्स, यहाँ पर क्या करेंगे सिंपली आप ईमेल एड्रेस, यहाँ पर आपको अपना ईमेल एड्रेस यहाँ पर फिलअप करेंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना ईमेल एड्रेस को फिलअप कर लेता हूँ। यहाँ पर अपना ईमेल एड्रेस को फिलअप करने के बाद उसके बाद नीचे देखेंगे प्रोसीड का बटन है, बस क्या करेंगे आपको इस प्रोसीड बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको फैमिली डिटेल्स फिलअप करना होता है। सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे मैरिटल स्टेटस, यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों अगर आप सिंगल है तो सिंगल पर, अगर आप शादीशुदा हैं तो मैरिड पर क्लिक कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं सिंगल हूँ, सिंगल पर क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद देखेंगे नीचे में फादर्स फर्स्ट नेम, यानी आप अपने फादर्स का फर्स्ट नेम टाइप करेंगे। यानी कहने का मतलब है अगर आपका पिताजी का नाम दिनेश कुमार है तो यहाँ पर क्या करेंगे, फर्स्ट नेम में अपना दिनेश लिखेंगे और लास्ट नेम में यहाँ पर आप उसका कुमार लिखेंगे। तो चलिए यहाँ पर फादर्स फर्स्ट नेम और लास्ट नेम यहाँ पर फिलअप कर लेता हूँ। यहाँ पर फादर्स का फर्स्ट नेम और लास्ट नेम फिलअप करने के बाद नीचे देखेंगे मदर फर्स्ट नेम और लास्ट नेम, यानी जिस तरह यहाँ पे फिलअप किए हैं उसी तरह मदर्स का नाम यहाँ पे फर्स्ट नेम और लास्ट नेम फिलअप कर देंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं फिलअप कर लेता हूँ। यहाँ पे अपना डिटेल्स को सही सही फिलअप करने के बाद उसके बाद आपको नीचे देखेंगे प्रोसीड का बटन है, बस क्या करेंगे सिंपली आपको इस प्रोसीड बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखेंगे फाइनेंशियल डिटेल्स, यानी आपको यहाँ पर ऊपर देखेंगे ऑक्यूपेशन, यहाँ पर क्या करेंगे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको चूज करना है, यानी आप जो यहाँ पर जिसका अकाउंट ओपन कर रहे हैं या खुद के लिए अपना अकाउंट ओपन कर रहे हैं तो यहाँ पे आप क्या कर रहे हैं। अगर आप स्टूडेंट है तो स्टूडेंट पर क्लिक करेंगे, अगर आप होम मेकर हैं, अगर आप फार्मर हैं, अगर आप यहाँ पे पब्लिक सेक्टर से आते हैं या बिजनेस करते हैं, यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग आपको चूज कर लेना है। जैसे मैं स्टूडेंट हूँ, यहाँ पे अभी पढ़ाई कर रहा हूँ, सिंपली मैं यहाँ पर स्टूडेंट चूज कर लेता हूँ। उसके बाद देखेंगे सोर्स ऑफ इनकम, तो यहाँ पे क्या करेंगे सोर्स ऑफ इनकम में क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आपका जो इनकम है, यहाँ पर क्या है इनकम, अगर आपका सेविंग खोलना चाहते हैं, सेविंग है आपका, यहाँ पे बचत कर रहे हैं, अभी कुछ कमा नहीं रहे हैं, तो सिंपली यहाँ पे सेविंग्स में क्या करेंगे क्लिक कर लेंगे। अगर आपका अदर है तो अदर चूज करेंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं सेविंग्स क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे एनुअल इनकम, यहाँ पर क्या करेंगे सिंपली आप एनुअल इनकम पर क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका एनुअल इनकम क्या है, यानी आपका सालाना क्या है, तो यहाँ पे आप अपने अनुसार चूज कर लेंगे। यहाँ पे आपको बहुत देखेंगे पचास पचास हज़ार से एक लाख, एक लाख से पाँच लाख या एक करोड़, अगर एक करोड़ है तो एक करोड़ चूज कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं एक चूज कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैं पचास हज़ार एनुअल इनकम चूज़ कर लिया हूँ। उसके बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, नीचे देखेंगे यहाँ पे आपको छोटा सा बॉक्स देखने मिलेगा, I am an Indian citizen filing tax return. तो यहाँ पर सिंपली क्या करेंगे, आपको इस छोटा सा बॉक्स पे टिक कर देंगे। टिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप नीचे देखेंगे प्रोसीड का बटन है, बस क्या करेंगे सिंपली आपको इस प्रोसीड बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका ऑप्शन आएगा, आप अगर नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं अपने अकाउंट में तो यहाँ पर आप देखेंगे ऐड now. अगर आप नॉमिनी नहीं ऐड करना चाहते तो यहाँ पे स्किप कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना नॉमिनी ऐड करने वाला हूँ, तो सिंपली यहाँ पर मैं ऐड now पर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप नॉमिनी को ऐड कर सकते हैं। नॉमिनी आप अपने मदर्स, फादर, ब्रदर, सिस्टर को बना सकते हैं। तो यहाँ पर सिंपली यहाँ पर देखेंगे रिलेशन में रिलेशनशिप, इस पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं अपना नॉमिनी को मदर को यानी माँ को बनाने वाला हूँ, तो सिंपली यहाँ पर मैं मदर्स क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्या करेंगे, आपका मदर्स नेम यहाँ पर आपका ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा, क्योंकि आप अपने मदर्स नेम पहले से फिलअप रखें। अगर आपका ब्रदर को बना रहे हैं तो यहाँ पे आपको ब्रदर्स का नेम यहाँ पर आपको फिलअप करना होगा। तो यहाँ पर क्या करना होगा, नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ आपको नीचे में फिलअप करना होगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे छोटा सा कैलेंडर, इस कैलेंडर पर क्लिक कर लेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले ऊपर देखेंगे ईयर आ रहा है, ईयर पे क्लिक कर लेंगे। ईयर पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करेंगे, सबसे पहले अपना ईयर चूज कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना ईयर चूज़ कर लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पर अपना ईयर चूज़ करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे मंथ, मंथ पे क्लिक करेंगे और मंथ यहाँ पर चूज़ कर लेंगे। मंथ चूज़ करने के बाद यहाँ पर आप नीचे देखेंगे डेट, यहाँ पर जो भी डेट होगा आपका डेट चूज़ कर लेंगे। यहाँ पर फिलअप करने के बाद दोस्तों आप नीचे देखेंगे कंफर्म का आ रहा ऑप्शन, बस क्या करेंगे सिंपली आपको इस कंफर्म बटन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर मेरा नॉमिनी का डिटेल्स फिलअप हो चुका है, date of birth fill up हो चुका है। उसके बाद नीचे देखेंगे प्रोसीड, बस क्या करेंगे सिंपली आपको यहाँ पर, और दोस्तों यहाँ पर आप ध्यान रखेंगे नीचे नॉमिनी नॉमिनीज कम्युनिकेशन एड्रेस, अगर आपका नॉमिनी एड्रेस और आपका एड्रेस सेम है तो यहाँ पर सिंपली क्या करेंगे सेम एज कम्युनिकेशन एड्रेस है, same as my Aadhaar address. Simply यहाँ पर आपके आधार कार्ड का एड्रेस और आपका नॉमिनी यानी आपका मम्मी का एड्रेस सेम है तो यहाँ पर क्या करेंगे सेम एज आधार एड्रेस यहाँ पर क्लिक रहने देना, ऑटोमेटिक पहले से क्लिक रहता है। उसके बाद सिंपली आपको प्रोसीड बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका सारा डिटेल्स वगैरह आ जाएगा। अगर आप इनमें से कोई भी एडिट करना चाहते हैं, कोई भी डिटेल्स वगैरह एडिट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप एडिट का ऑप्शन है, एडिट का बटन है, इस पर क्लिक करके अपना एडिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप सारा कुछ आप चेक कर लेंगे, जो भी डिटेल्स वगैरह है वो सारा कुछ चेक कर लेंगे। चेक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे नीचे में सबमिट का बटन है, बस क्या करेंगे सिंपली आपको सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इस इन्फॉर्मेशन को आपको पढ़ना देखेंगे, all information shared under the application number, यहाँ पर आपका एप्लीकेशन नंबर देखने मिल जाएगा, इस सेव विथ jio, यानी आपका जो है एप्लीकेशन नंबर है ये सेव रहेगा, यहाँ पर किसी को शेयर नहीं किया जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे चेक लिस्ट, यहाँ पर आपको चेक कर लेना कि आपको दोस्तों यहाँ पर क्या होता है कि आपको वीडियो कॉल करना पड़ता है, यानी वीडियो कॉल के थ्रू आप अपना के वाई सी कंप्लीट करते हैं। तो उसके लिए यहाँ पर क्या क्या आपको ध्यान रखना, use a front facing camera, यानी आपका जो कैमरा है यहाँ पर अच्छा होना चाहिए आपके मोबाइल का। उसके बाद देखेंगे be and well its environment, यानी आपका अगल बगल में इन्वायरमेंट इन्वायरमेंट अच्छा होना चाहिए, अगल बगल में शोरगुल नहीं होना चाहिए, आपका जो बैकग्राउंड वगैरह होगा अच्छा होना चाहिए, क्योंकि वीडियो कॉल करेंगे तो सामने वाले को दिखना चाहिए आपका फेस वगैरह। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने मिलेगा keep original PAN card handy, यानी आपके पास पैन कार्ड होना चाहिए, क्योंकि आपको पैन कार्ड उनको दिखाना पड़ता है, इसलिए आप अपने साथ पैन कार्ड रखें। उसके बाद नीचे देखेंगे use a stable internet connection, यानी आपका जो इंटरनेट कनेक्शन है वो थोड़ा स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, क्योंकि आपको उसको दिखाना है और आपका जो इंटरनेट हो थोड़ा फास्ट हो, क्योंकि उसको दिखाना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे देखेंगे tap here to know how video K Y C work, यानी आप यहाँ पर क्लिक करके आप जान सकते हैं कैसे वीडियो के वाई सी किया जाता है। उसके बाद दोस्तों नीचे देखेंगे आपको यहाँ पर देखेंगे our agents are available every day from eight A M to nine thirty P M, यानी यहाँ पर सुबह आठ बजे से लेकर रात साढ़े नौ बजे तक यहाँ पे आप वीडियो कॉल के वाई सी कर सकते हैं। उससे आप पहले नहीं कर सकते हैं, उसके बाद आप नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे आप टाइमिंग देख ले। तो यहाँ पर वीडियो के वाई सी करने के लिए सिंपली यहाँ पर नीचे देखेंगे स्टार्ट कॉल विथ एजेंट, यहाँ पर क्या करेंगे सिंपली आपको क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप कुछ सेकंड वेट करेंगे, यहाँ पर कनेक्टिंग होगा, आपके सामने एक नया पेज ओपन होकर आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे फिर से देखने मिल रहा है find well it hand quiet place, यानी अच्छे प्लेस होना चाहिए।
दोस्तों यहाँ पर वीडियो के वाई सी करने से पहले आपको क्या क्या चीज़ आपको अपने साथ रखना है, क्योंकि जब भी वीडियो कॉल करेंगे, वीडियो के वाई सी करेंगे तो वहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट को दिखाना होता है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको अपने आधार यानी आपका जो ओरिजिनल आधार कार्ड होगा वो अपने पास रखेंगे और आपको अपना ओरिजिनल पैन कार्ड यानी पैन कार्ड का जेरोक्स नहीं होना चाहिए, आपका ओरिजिनल पैन कार्ड और ओरिजिनल आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए। और आपको एक वाइट पेपर ले लेना है, यानी सादा कागज़ ले लेना है और आपको एक पेन ले लेना है, एक कलम ले लेना है। और उसमें दोस्तों वहाँ पर जब आपको बोला जाएगा कि आप जो वाइट पेपर है, जो सादा कागज़ है, उस पर आपको सिग्नेचर करके उनको दिखाना होता है। और दोस्तों आपको यहाँ पर सिग्नेचर करके आपको दिखाना होता है। तो यहाँ पर जैसे आप अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड और यहाँ पे आप सिग्नेचर करके उनको दिखा देंगे। और हो सकता है आपको वहाँ पर पूछे कि आपका एनुअल इनकम आप कितना यहाँ पर फिलअप किए हैं, जो भी आप एनुअल इनकम यहाँ पर फिलअप किए हों उनको आपको दिखा बताना है। और आपका हो सकता है आपका नाम भी पूछे तो आपको अपना नाम उनको सही सही बता देना है।
यहाँ पर सारा कुछ चेक कर लेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, सिंपली आपको स्टार्ट कॉल विथ एजेंट यहाँ पर क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर कनेक्टिंग होगा, आपको यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, वाइल यूजिंग the app यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फिर से आपको वाइल यूजिंग the app पर क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने मिलेगा, आप देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ eighth your position in queue और यहाँ पर टाइमिंग देखने मिलेगा। दोस्तों यहाँ पर आपको तब तक वेट करना जब तक यहाँ पर आपका टाइमिंग नहीं आ जाए। यहाँ पे चार मिनट मुझे वेट करना लगभग, हो सकता है आपको दस मिनट पंद्रह मिनट का समय मिले, आपको तब तक वेट करना है। और यहाँ पर आपको लिखा हुआ है your position in queue, यानी आप इतने लाइन पर हैं, यानी क्यू मतलब होता है कतार, आप इतने कतार में हैं और आपका टाइमिंग यहाँ पर आपको देखने मिलेगा। आपको इतना समय तक आपको वेट करना, वेट करने के बाद ऑटोमेटिक आपका जो एजेंट होगा आपके सामने यहाँ पर लाइव आ जाएगा और आपका यहाँ पर फेस देखने देखने मिलेगा। तो यहाँ पर आपको इस सेकंड वेट करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर मेरा जो कॉल है यहाँ पर ज्वाइनिंग हो रहा है, वेटिंग हो रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं जो कि मेरा कॉल यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको लाइव प्रोसेस दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ पूरा। तो यहाँ पर मेरा जो कॉल है यहाँ पर लग चुका है, मैं यहाँ पर बात कर लेता हूँ, उसके बाद आगे का प्रोसेस आपको करके दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने पैन कार्ड, आधार कार्ड सारा डॉक्यूमेंट मैंने वेरीफाई करवा लिया हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं पैन कार्ड एक्सेप्ट, यानी पैन कार्ड यहाँ पर वेरीफाई हो चुका, आधार कार्ड मैंने वीडियो कॉल पर अपना दिखा दिया हूँ। तो यहाँ पर आपको सारा कुछ दिखा देना है वीडियो कॉल पर, अपना डॉक्यूमेंट जितना भी होता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप कुछ सेकंड वेट करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि मेरा video K Y C complete successfully, यानी मेरा वीडियो के वाई सी यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है।
यहाँ पर सारा कुछ आप बताने के बाद जैसे आपका यहाँ पे के वाई सी कंप्लीट हो जाएगा, यहाँ पर के वाई सी कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, लगभग कभी कभी यहाँ पे ट्वेंटी ट्वेंटी से लग, लगभग थर्टी मिनट का समय लगता है, यानी बीस से तीस मिनट का समय लगता है। तो दोस्तों यहाँ पर आप ट्वेंटी से थर्टी मिनट कंप्लीट होने के बाद, यानी बीस से तीस मिनट यहाँ पे आपका पूरा होने के बाद आपको क्या करना, आपको माई jio एप्लीकेशन को फिर से आपको ओपन कर लेंगे और जो बैंक पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका अकाउंट नंबर, आपका यहाँ पर जितना सारा कुछ होगा डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर देखने मिलेगा। यहाँ पे आपका अकाउंट नंबर होगा, आपका कार्ड नंबर देखने मिलेगा, उसके बाद आपका यहाँ पे यूनिक रिलेशनशिप नंबर, यानी आपको यहाँ पर सारा कुछ देखने मिलेगा, आपका I F S C code वगैरह, एक्सपायरी डेट, फ़ोन नंबर, तो यहाँ पर आपको सारा कुछ देखने मिलेगा। तो यही अकाउंट नंबर से आप किसी को अगर आप अपने अकाउंट में पैसा डालना चाहते हैं तो यही अकाउंट नंबर से आप अपने अकाउंट में डाल सकते हैं। अगर आप फ़ोनपे यूज़ करना चाहते हैं, फ़ोनपे में ये अकाउंट जोड़ना चाहते हैं, सिंपली आपको यही अकाउंट नंबर आप अपना फ़ोनपे में यूज़ करके अपना फ़ोनपे भी चला सकते हैं। फ़ोनपे में आप अपना अकाउंट को
ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे आपको यहाँ पर अकाउंट का सारा डिटेल्स वगैरह सारा कुछ आपको यहाँ पर देखने मिलेगा। Account number, bank I F S C, unique relationship number, account type, card number, expiry date, phone number, M M I D, PAN number, address, सारा कुछ आपको देखने मिलेगा। अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं स्क्रीनशॉट लेके इसको रख सकते हैं। यहाँ पर आप जब भी माई jio ऐप ओपन करेंगे और बैंक वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका सारा कुछ आपको देखने मिलेगा। आपका पासबुक जिस जिस तरह से पासबुक दिखता है ऑफलाइन, उसी तरह आप यहाँ पे आप ऑनलाइन में पासबुक देख सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से बड़ी आसानी से घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से जियो पेमेंट्स बैंक में अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं, अपना अकाउंट खुलवा सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। अगर इस तरह का हेल्पफुल जानकारी और लेना चाहते हैं चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें। अगर आपको कुछ पूछना कुछ क्वेरीज है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।